तोर मेरे भाई लोग सब बड़ी है ने यार अब यार सुनने में आया कि भाई बैटल ग्राव मॉबाइल इंडिया जल्दी ही इंडिया है कि अंदर लॉंच होने वाला है एक नहीं सही बताओ तो मैंने उसको प्रेजिस्टर कर रखाया तो भाई मुझे कमेंट में बताओ कि आप लोगों ने उसको प्रेजिस्टर कर रखा है क्योंकि भाई मैं तो डेफिनेटली उस गेम को खेलने वाला हूं और भाई आज बात करते हैं इस वाले गेम प्लेए कि तो देखो मैं उत्राता प्लेटफॉर्म पे और तभी एक माश्य दरसन देते हैं और जैसे ही भाई करें के निकली रहा था लेकिन तभी तभी यहां पर मुझे कुछ सुनाई देता है अब यार गोर से देखने पता चलिए कि भाई कुछ संता मनता आपस में यू दब्यास कर रहे थे लेकिन भाई मैं उनके यू दब्यास के बीच में दखल देता हूं अब यार एक बंदे को तो लपेटे में ले लिया था बाकि अभी यहां पर उसकी पूरी टीम बची हुई थी तो भाई इसलिए से पहने में अपने हेल्स लगाई और भाई तभी तभी यहां पर एक बोट महाश्या प्रकट होते हैं अब यार बोट भी कई बार स्योडी में कील चुरा लेते हैं और ओल्रेडी में एक कील पहले ही खो चुका था तो भाई मैं यह वाला कील नहीं चोड़ना चाहता था तो भाई मैंने सबसे पहले अपना कील कंफर्म करा उसके बाद बोट को लपे टेम ले लिया अब जया है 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 मैं अब यहार किल्किल की चकर में आपने वहस्ट की तरफ द्यानी ने थे लेकिन हाप अगर दो तिन गोली और लग जाती तो मेरी वेस्ट जो की लेवल रही थी वह खतम ती तो यहां पर जीतने वी कील्स दे वह चुके थे और आगया कहां से नकलना था क्वे कि यहां पर मेरकर ड्रोप गिराऊँए मिला था और मैं नहीं चाहँता था कि कोई ड्रूप मेरे से पहले लूट ले लेकिन अब यार जैसे ही मैंने अपना वीमान रोका वैसे ही भाई कुछ महारते यहां पर प्रकट हो जाते हैं और देखना अभी क्या हाल होता उनका अब यार एक बंदे को तो मैंने दबोच लिया तो भाई साय दूसरा बंदा भागने कोसिस कर रहा था लेकिन भाई उसके टीम ने टिब बोला हो गयार बचाले यार बचाले तो भाई उस बीच वो भी मारा गया है अब देखो यार यह जो यह बोट है यह भाई बहुत ही चम कौन ही है लोग कहां से आते ही हैं अब यार वो बोट तो पता नहीं भाई पता नहीं कहां कौन सी पाउर थे उसके पास में जो इन्वीजिवल हो गया था अब भाई मैं सोच रहा था कि सायद वो गाड़ी वाले इस तरफ आएंगे फाइट लेंगे लेकिन वो लोग भाई डड़के निकल गए थे क्योंकि भाई अब यहां पर मेरे हाथ में एक उजार लग चुका था जो कि भाई इस पूरे गेमप्ले को बदलने वाला था अब यार क्योंकि एक ड्रोप आगे की तरफ गिरा हुआ था तो भाई सायद वो गाड़ी वाले उसी तरफ गए थे तो भाई मैंने अपना विमन उठाया तो सीधा उनके पीछा करने निकल चुका था और भाई हुआ भी ऐसा ही वो लोग यहीं पर आये थे और देखो अब अब यार एक बंदा बिना कसूर मारा जा चुका था अब बारी दूसरे की थी अब यार यहां पर तो सफाया हो चुका था लेकिन भाई अब जो पुराने वाला ड्रॉप था जहां पर भाई वो बोट चमतकारी बोट मिला हुआ था वहां पर साइद मेरे को कुछ से अभी गोलियों चुलाने की से अवाद सुनाई दे रही थी तो भाई अभी मेरे को वहां पर निकलना था लेकिन उससे पहले यहां पर इनका जो माल था वो लूटना जुरूरी भी था क्ष़ चाहाँ ईंकांद अभी था लुटना जवा हुआ हुआ है क्ष़ प्रियों क्ष़ चुलान पर दाओं अगया की तो अभी वहां पर अए लग्वाद हुआ अवर्प बाड़् कर तीक हो थीक है मुस्करायो बस खाई मुस्करायाने का कोई पैसा नहीं तीक है मुस्करायो लेकिन हसो मत ठीक kah अब यार होग यहां पे दोनों मेरे शाँद कम आग गए थे तो भाई एक ड्रोप और आ गया था और उस पहले इसके टीममेट या पता नहीं कोई दूसरी टीम भी यहां पर अवलेबल ती तो देखो उनके साथ क्या होता है अब यार यह महाश्य पता नहीं आख बंद करके कहां भागी जा रहा था और भाई इसको यह भी नहीं दिख रहा कि भाई यहां पर बंदे लपेटे में लिए जा रहे हैं सायतो श्रीमान जी को भाई ड्रोफ लूटने के जल दी लेकिन भाई तभी एक बंदा और यहां पर उचल कुद कर रहा था लेकिन मॉंस्टर के आगे भाई वह भी बिल्कुल फीखा पड़ जाता है और भाई एक गोली तक नहीं चला पाता है क्या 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 क अब यार यहां पर तीन बंदे बचे हुए थे लेकिन भाई तभी तभी एक बंदा मेरे को बागते हुए दिख जाता है और भाई मैं उसका पीछा करने निकल ही रहाता कि लेकिन वह बंदा कुछ ज्यादा ही टैलेंटेड निकला क्योंकि भाई उसके पास में ड्रोप गिरा वा था तो उसने भाई अपना स्मोक वंबर यूज़ करके ड्रोप को लूटा और तभी तभी भाई जो दूसरा बंदा था वह उस बंदे ने आतमात्या कर ली अब यार जैसे ही बंदा दिखता भाई देखो भी क्या होने वाला है भाई लास्ट वाला पार्ट दुबारा प्ले कर रहा हूं द्यान से देखना इंक बार भाई अगर गोली मेरे कान के पास से भी चले जाती तो भाई मेरी भी यहां पर अर्थी उनने वाले दे लेकिन यार विलाल यह मैच हम लोग जीत गए थे तो भाई ऐसे ही अगर इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना कमेंट में अप ग्रेटिंग